प्रिय दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि हमारी दूसरी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। इस वीडियो में हरिशंकर परसाई जी का जीवन परिचय की जानकारी दी जा रही है। हरिशंकर परसाई का जन्म 22 अगस्त 1924 ईस्वी को मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जनपद में इटारसी के निकट स्थित जामानी नामक ग्राम में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा से स्नातक तक की शिक्षा मध्य प्रदेश में हुई। इसके बाद इन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से एमए हिंदी की परीक्षा उत्तीर्ण की। 18 वर्ष की उम्र में वन विभाग में नौकरी मिल गई। खंडवा में छह महीने का अध्यापन इन्होंने किया। दो वर्ष तक 1941 से तिरालीस ईस्वी तक जबलपुर में स्पेस ट्रेनिंग कॉलेज में शिक्षण की उपाधि ली। 1942 से वहीं मॉडल हाई स्कूल में अध्यापन किया। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने सरकारी नौकरी छोड़ दी। उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी तक प्राइवेट स्कूल में नौकरी की। इसके बाद कुछ वर्षों तक इन्होंने अध्यापन कार्य किया। इन्होंने बाल्यावस्था से ही कला एवं साहित्य में रुचि लेना प्रारंभ कर दिया था। वे अध्यापन के लिए साथ-साथ साहित्य सृजन भी करते रहे। दोनों कार्य साथ-साथ न चलने के कारण अध्यापन कार्य छोड़कर साहित्य साधना को ही इन्होंने अपने जीवन का लक्ष्य बना लिया। इन्होंने जबलपुर में वसुधा नामक पत्रिका के संपादन एवं प्रकाशन का कार्य प्रारंभ किया, लेकिन अर्थ के अभाव के कारण यह बंद करना पड़ा। इनके व्यंग विषय सामाजिक एवं राजनीतिक रहे। व्यंग के अतिरिक्त इन्होंने साहित्य की अन्य विधाओं पर भी अपनी लेखनी चलाई, परंतु इनकी प्रसिद्ध व्यंग्यकार के रूप में ही हुई प्रसिद्धि इनकी।
इनकी रचनाएँ हैं प्रमुख जो हैं, कहानी संग्रह हंसते हैं रोते हैं, जैसे उनके दिन फिरे, उपन्यास रानी नागफनी की कहानी तट की खोज, निबंध संग्रह तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, बेईमान की परत, पगडंडियों का जमाना, सदाचार, ताबीज, शिकायत मुझे भी है और अंत में तिरछी रेखाएं, ठिठुरता गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर, मेरी श्रेष्ठ व्यंग रचनाएं। परसाई रचनावली सालिद तथा पेपर बैग छह खंडों में राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित किया गया था। इनकी भाषा शैली, संतों का प्रसंग आने पर हरिशंकर परसाई का शब्द, वाक्य और शैली सभी कुछ एकदम बदल जाता है। जैसे संतों को परनिंदा की मनाही होती है, इसलिए वे स्वनिंदा करके स्वाध्याय स्वास्थ्य अच्छा रखते हैं। मौसम कौन कुटिल खलकामी, यह संत की विनय और आत्मस्वीकृत नहीं है, टानिक है। संत बड़ा काइया होता है, हम समझते हैं। वह आत्मस्वीकृति कर रहा है, पर वास्तव में वह विटामिन और प्रोटीन खा रहा है। एक अन्य रचना में पैसे में बड़ा विटामिन होता है लिखकर ताकत की जगह विटामिन शब्द से वांछित प्रभाव पैदा कर देते हैं। जैसे बुढ़ापे में बालों की सफेदी के लिए सिर पर कांस फूल उठा, या कमजोरी के लिए टाइफाइड ने सारी बादाम उतार दी। हरिशंकर परसाई पर केंद्रीय साहित्य आंखन देखी, संपादक कमला प्रसाद, वाणी प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित। देश के इस दौर में विश्वनाथ त्रिपाठी, राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित। परसाई जबलपुर व रायपुर से प्रकाशित अखबार देशबंधु के पाठकों के प्रश्नों के उत्तर देते थे। उनके कोमल का नाम था पारसी से पूछें। पहले पहल हल्के इसकिया और फिल्मी सवाल पूछे जाते थे। धीरे धीरे परसाई जी ने लोगों को गंभीर सामाजिक राजनैतिक प्रश्नों की ओर प्रवृत्त किया।
दायरा अंतर्राष्ट्रीय हो गया। यह पहल लोगों को शिक्षित करने के लिए थी। लोग उनके सवाल जवाब पढ़ने के लिए अखबार का इंतजार करते थे। इनको सम्मान भी मिला था। विकलांग श्रद्धा का दौर के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इनके निबंध, व्यंग समसामयिक पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते रहते थे, लेकिन इन्होंने नियमित रूप से धर्मयुग और साप्ताहिक हिंदुस्तान के लिए अपनी रचनाएं लिखी। 10 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को जबलपुर में इनका स्वर्गवास हो गया। हिंदी गद्य साहित्य के व्यंग्यकारों में हरिशंकर परसाई परसाई जी अग्रगण्य थे। अगर हमारी यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर जरूर करें।